चलिए दोस्तों, तो अभी हम जो देखने वाले हैं, अब हम देखने वाले हैं ब्रांचेस ऑफ फिलोसॉफी। ध्यान रखिएगा, अभी जो इसके पहले मैंने आपको बताया था, ये है हमारे स्कोप ऑफ फिलोसॉफी जो हमने हिंदी इंग्लिश दोनों में देख लिए हैं। और जो लोग ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं, बता दूं हमारा NTA UGC NET education paper 2 का जो पेपर का जो कोर्स चल रहा है उसके कॉन्सेप्चुअल लेक्चर में से एक लेक्चर आप देख रहे हैं। अधिक जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन में हमारी ऐप की लिंक है, वहां पर जा करके देख सकते हैं। ठीक, तो आगे चलते हैं। अभी मैंने आपको बोला था कि मैं आपको एक पूरा चार्ट बनवाऊंगी जिसमें मैं ब्रांचेस ऑफ फिलोसॉफी के बारे में बात करूंगी। तो चलिए, होप आप लोग कॉपी पेन रख के बैठे होंगे अपने पास, तो उसे खोल लीजिए और स्टार्ट करिए लिखना। अब हम ब्रांचेस ऑफ फिलोसॉफी का एक चार्ट बनाने वाले हैं, ठीक है। और हिंदी में मैं अब नहीं लिखूंगी, मैं बोल दूंगी, क्योंकि हमारा चार्ट जो है थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा, क्योंकि हम पहले ही हिंदी में पढ़ चुके हैं। ठीक है, ब्रांचेस ऑफ फिलोसॉफी। तो ब्रांचेस ऑफ फिलोसॉफी में EDUCATION के लिए हमें तीन चीजें देखनी है मेन। ठीक है, तीन चीजें कौन-कौन सी हैं? सबसे पहला आपके लिए है यहाँ पर तीन, आप ऐसे एरो बना लीजिए, ठीक है, काफी लंबा जाएगा ये। पहला है मेटाफिजिक्स। मेटाफिजिक्स को हिंदी में क्या कहते हैं हम? हिंदी में कहते हैं तत्व मीमांसा। ठीक, अब मेटाफिजिक्स या तत्व मीमांसा के हमने चार पार्ट देखे थे, चार पार्ट हैं। ठीक, कौन-कौन से चार पार्ट हैं? सबसे पहला था हमारा थियोलॉजी। ठीक, थियोलॉजी को हिंदी में क्या कहते हैं? ईश्वर संबंधी ज्ञान। कॉस्मोलॉजी, ठीक, कॉस्मोगोनी, ठीक, फिर था हमारा ऑन्टोलॉजी। कॉस्मोलॉजी, कॉस्मोगोनी मतलब क्या? सृष्टि शास्त्र हो जाएगा ये। ऑन्टोगोनी मतलब कि सत्ता शास्त्र, हम पहले हिंदी में इसको देख चुके हैं। नाउ अब इसमें से जो ये आपका ऑन्टोलॉजी है, ये दो पार्ट में बटेगा और यहीं से आपको आइडिया भी लगेगा कि ये जो इज्म है अलग-अलग, नेचुरलिज्म, मटेरियलिज्म, प्रैग्मेटिज्म, ये कहाँ से जनरेट हुए हैं, क्यों पढ़ना है। हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट यही है इन चीज़ों को पढ़ने का कि जो सिलेबस में जो दिया हुआ है वो बेसिकली आया कहाँ से, वो तो पता पड़े।
क्योंकि बेसिक हमें रटने से कोई मतलब नहीं है, हमें समझ के चलना पड़ेगा तब जाकर के वो इंटरव्यू तक काम में आएगा। ठीक, तो ऑन्टोलॉजी मतलब कि सत्ता शास्त्र को हम तीन भागों में बांट देते हैं। वो कौन से तीन भाग हैं, आइए देखते हैं कौन से तीन भाग हैं। मैं थोड़ा सा इस तरफ ले रही हूँ इसको, क्यों? क्योंकि ये एक लेंदी पार्ट है। ठीक, पहला, दूसरा और ये तीसरा भाग ऑन्टोलॉजी का, ठीक है, सत्ता शास्त्र का। तो पहला है इसमें मोनो, मोनोइज्म। मोनोइज्म मतलब कि ये एक फैक्टर को मानते हैं, ठीक है, एक फैक्टर को मानते हैं। दूसरे हैं ड्यूअलिज्म, इनको डिटेल में हम लोग देखेंगे। ये दो फैक्टर को मानते हैं और यहीं से क्या निकलता है, यहीं से निकलता है रियलिज्म। रियलिज्म किन दो चीजों को मानता है? रियलिज्म मानता है माइंड और मैटर को, ठीक है। और जो ड्यूअलिज्म में भी देखिए दो पार्ट हो गए, एक जो माइंड को सपोर्ट करते हैं और दूसरे जो मैटर को। तो ओनली जो माइंड को रियल मानते हैं, that mind is real, mind is real जो ये बोलते हैं, या आइडिया इज रियल जो ये बोलते हैं, वो कौन कहलाएँगे? वो कहलाएँगे आइडियलिज्म। ठीक है, क्लियर है इतना। और जो मैटर को इंपॉर्टेंस देंगे, है ना, अब मैटर भी यहाँ पर फिर दो पार्ट में बट जाएगा। कौन-कौन से दो पार्ट? अब वो एक बोलेंगे कि physical matter is real, physical matter is real, और एक बोलेंगे कि नेचुरल मैटर इज रियल। तो जो फिजिकल मैटर बोलेंगे वो कौन हो जाएँगे? मटेरियलिज्म। ठीक, और जो नेचुरल, अ, मैटर को रियल कहेंगे वो कौन हो जाएँगे? नेचुरलिज्म। अब आपको आइडिया मिल रहा होगा। ठीक, अब मोनोइज्म की बात हो गई, believe, uh, life traced in sing one factor, life believed in two factor, life believed in many factor, तो फिर ये हो जाएँगे प्लूरलिज्म। और जो मैनी फैक्टर, जो एक्सपीरियंसेस को रियल मानते हैं, है ना, इनका क्या मानना है, बहुत सारे फैक्टर्स रियल हैं, एक्सपीरियंसेस रियल हैं, रियल। तो ये कौन लोग हो जाएँगे? ये हो जाएँगे प्रैग्मेटिज्म।
ठीक, होप इतना समझ में आ गया होगा आप लोगों को। फिर देखिए ये ब्रांचेस ऑफ फिलोसॉफी में अभी हमने सिर्फ मेटाफिजिक्स को ही डिवाइड किया है। अब हम बात करेंगे एपिस्टेमोलॉजी की। एपिस्टेमोलॉजी मतलब कि ज्ञान मीमांसा, इसका कोई फर्दर डिवीजन नहीं है। फिर है एक्सियोलॉजी। एक्सियोलॉजी मतलब कि मूल्य मीमांसा, हिंदी वाले लिखते चलेंगे मूल्य मीमांसा। इसको हमने फिर तीन पार्ट में बांटा हुआ है, ठीक है। कौन से तीन पार्ट हैं ये? पहला था अपना इथिक्स, इथिक्स मतलब कि आचार मीमांसा, लॉजिक तर्कशास्त्र, और एस्थेटिक ये हो गया अपना सौंदर्य दर्शन, ठीक है, तर्कशास्त्र और इथिक्स मतलब कि आचार मीमांसा। तो ये देखिए आपके सामने अब पूरा ब्रांचेस ऑफ फिलोसॉफी है और कहाँ से कौन सा इज्म निकलेगा अब आपको बहुत अच्छी तरीके से ये समझ में आ जाएगा।